दिसंबर 2009 में बाबा गुर्मीत ने डेरे में शांदार पार्टी का आयोजन किया रंगीन महफिल सजी फिर डेरे में रह रहे भक्त विश्वास गुपता को बुलाया कहा कि तुम्हारी पतनी प्रियंका को आज से मैं अपनी धरम बेटी स्वीकार करता हूँ और तुमको दाम गुर्मीत जैसे जल्वेदार बाबा का दामात घोशित होने पर विश्वास फूले नहीं समाए देरे में बतोर जमाई राजा बड़ा ही सम्मान मिलने लगा मगर बाबा गुर्मीत राम रहीम की कुथसित मन्शा भापने में विश्वास गुपता सफल नहीं हुए गुप पल के लिए विश्वास गुपता की सांसे थम गई वे कमरे का वे द्रश जिंदगी की सारी खुशिया निगल गया बकॉल विश्वास डेरे में बाबा की गुफा की तरफ वे गए गलती से बाबा के कमरे का दरवाजा खुला रह गया था जहांका तो नजारा देख पैरों के तले जमीन खिजग गई बाबा अपनी मुगेली बेटी के साथ आपती जनक अवस्था में थे बाबा को पता चल गया कि मैंने दोनों को रंगे हाथ पकड़ लिया है इस पर बाबा ने चुपना रहने पर जान से मारने की धमकी दे डाली विश्वास कहते हैं कि उसके बाद वे और उनका पूरा परिवार डेरा छोड़ कर पंचकुला में किराये के मकान में रहने लगे फिर भी बाबा के गुर्गों ने धमकाना जारी रखा ये हम नहीं वलकि खुद विश्वास गुपता ने उस याचिका में कहते हैं जो उन्होंने हरियाना एविम पंजाव कोट में दाखिल कर बाबा पर बीवी कब जाने का आरोप लगाया कोट से बीवी की रहाई की मांग की थी 5 अक्टूबर 2011 को इंडिया टीवी ने इस पर तफसील से रिपोर्ट की उस वक्त बाबा रहीम पर उनके मूबोले दामाद विश्वास गुपता के हे खुलासे ने ह विश्वास गुपता रिपोर्ट में कहते हैं 14 फरवरी 1999 को फतेहावाद की प्रियंका से खुद बाबा राम रहीम ने उनकी शादी कराई पहले तो बे बाबा की पुद्सित मन्शा नहीं भाप पाए मगर जब पता चला तो उनकी जिन्दगी उजड़ चुकी थी इंडिया टीवी की उस रिपोर्ट में विश्वास गुपता कहते हैं कि अगर बाबा गुर्मीत राम रहीम मेरी पतनी हनिप्रीत को धरम बेटी मानते हैं तो फिर दूर क्यों रखते हैं जब होटलों में बाबा जाते हैं तो मुझे बगल वाले कमरे में भेज दिया जाता जबकि मेरी पतनी रात में बाबा के साथ रहती थी बाबा मुझे बली बेटी को धामात के साथ रहने से क्यों रोकते हैं जब विश्वास गुपता ने पंजाब एमम हरियाना हाई कोट में मुकदमा ठोक कर डेरा सच्चा सौधा प्रमुक के कबजे से बीवी को मुक्त करा पाने की मांग की जिस पर कोट ने हरियाना के डीजीपी को एक्शन का निर्देश दिया था झाल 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 झाल